जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सभी का स्वागत है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही खास वीडियो में। UP Scholarship के रिगार्डिंग आज हम बात करेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप में जो स्टेटस था, Current Status Scholarship का, वो आपका चेंज हुआ है। तो आइए जानेंगे कि उत्तर प्रदेश स्कॉलरशिप में आपको अपना स्टेटस कैसे चेक करना है, कौन सा स्टेटस सही है और कौन सा स्टेटस, अ, जिसमें कोई प्रॉब्लम है, कोई एरर है, जिससे हम यहाँ पे करेक्शन कर सकते हैं, यहाँ पे हम करेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल बेसिक से जानेंगे कि हमें स्कॉलरशिप का कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं दोस्तों UP Scholarship. जैसे ही UP Scholarship आप सर्च करेंगे, पहला लिंक आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो UP Scholarship का पोर्टल है वो यहाँ से कुछ इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आप स्टूडेंट कॉर्नर पे आएंगे, एग्जैक्टली आप आ गए। अगर आपका फ्रेश है तो फ्रेश, रिन्यूअल कर रहे हैं तो रिन्यूअल, I hope कि आपका फ्रेश होगा या फिर रिन्यूअल होगा। तो आप यहाँ पे क्लिक करिए और फिर post matric other than student में यहाँ पे आके आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद ही दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस आके आ जाएगा, कुछ इस तरीके से आपका इंटरफेस आ जाएगा आपका क्लिक करने के बाद। अब आपको क्या करना है भाई, अब आपको ये करना है कि यहाँ पे जो आपके डिटेल्स मांगे जा रहे हैं, जैसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, तो आपने आपके पास जो स्कॉलरशिप का पीडीएफ होगा स्कॉलरशिप फॉर्म का, वहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा। अगर नहीं तो आपके मोबाइल नंबर पे मैसेज आया होगा कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है। आपका पासवर्ड भी मोबाइल नंबर पे मैसेज आया होगा या फिर आपने खुद से सेव किया होगा, तो जो भी आपने पासवर्ड यहाँ पे, यहाँ पे पासवर्ड डाल देंगे। फिर यहाँ पे ये सेम कोड हम यहाँ पे डाल देंगे और उसके बाद दोस्तों सॉरी यहाँ पे मोबाइल नंबर और यहाँ पे कोड डालने के बाद हम यहाँ पे, यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो आइए ज़रा हम इस फॉर्म को भर लेते हैं और फिर यहाँ से सबमिट करते हैं। दोस्तों जैसे ही सबमिट करेंगे आपका जो स्कॉलरशिप का पोर्टल है, आपका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। ऊपर अगर आप देखेंगे तो आपका नाम, कॉलेज का नाम, आपने कौन से कैटेगरी में भरा था, वो सारी चीज़ें दिखाई देंगी। अगर आप नीचे आएंगे तो आपके और कुछ डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देंगे कि क्या आपके इंस्टीट्यूट से फॉरवर्ड हुआ है कि नहीं हुआ है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये जो स्टेटस दिखाई दे रहा है उसको हम कैसे चेक करेंगे। दोस्तों जो आपका लेफ्ट साइड का ये जो कॉर्नर है स्कॉलरशिप पोर्टल का, जहाँ पे आपका स्टेटस, रजिस्ट्रेशन, ये सारी चीज़, उसी के नीचे आइए। उसी के नीचे अगर आप आएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा चेक Current Status, ठीक है। ये वो पॉइंट है जहाँ से आपको अपना Current Status चेक करना है स्कॉलरशिप का। जैसे ही यहाँ पे Current Status चेक करेंगे आप दोस्तों, कुछ इस तरीके का आपका इंटरफेस खुल के यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपका स्टेटस जो आपको देखना है वो यहाँ पे साफ दिखाई देगा कि अभी आपका क्या है स्टेटस। अभी आपने जो दोस्तों फॉर्म भरा था वो फॉर्म आपने, अ, इस डेट को कंप्लीट किया था, 5 तारीख को आपने कंप्लीट कर लिया था, 15 तारीख को आपका इंस्टीट्यूट से फॉरवर्ड हो गया था। और अभी जो आपका Current Status है दोस्तों, pending at district scholarship committee, यानी कि अभी जिले स्तर पे रुका हुआ है, जिला स्तर से यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं किया गया। और ये जो स्टेटस दोस्तों 100% सही है, इसमें किसी भी प्रकार की करेक्शंस की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये क्या है भाई, ये करेक्ट है। यही जो आपका स्टेटस दिखाई दे रहा है वो यहाँ पे करेक्ट है। इसके अलावा भी कुछ स्टेटस दिखाई, मैं फिर से रिपीट कर दूँ दोस्तों, स्कॉलरशिप का जो डिस्ट्रिक्ट पेंडिंग दिखा दे रहा है वहाँ से भी डिस्ट्रिक्ट से फॉरवर्ड नहीं हुआ है, अभी आपको वेट करना है, वहाँ से फॉरवर्ड हो जाएगा। इसके अलावा जो अन्य स्टेटस दिखाई दे रहे हैं उसके बारे में ज़रा हम बात कर लेते हैं। तो देखिए अब यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि whether institute registered on NSP और not, enrolment roll number marks did. अब यहाँ पे देखिए अपलोडिंग डाटा, अब यहाँ पे दोस्तों ये जो स्टेटस है देखिए marks, roll number, enrolment number, ये मिसमैच, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई त्रुटि नहीं है। मैं पिछले 3-4 साल से खासतौर पे बीएड के स्कॉलरशिप को ट्रैक कर रहा हूँ। ये स्टेटस होने के बावजूद भी दोस्तों, ये स्टेटस होने के बावजूद भी लोगों के स्कॉलरशिप आ जाते हैं। आपको बस क्या करना है, जो करेक्शन का डेटा, करेक्शन का जो पोर्टल शुरू हुआ है वहाँ पे आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपका जो हाई स्कूल या रोल नंबर जो आपने मार्क्स भरे वो सही है कि नहीं है, इनरोलमेंट नंबर जो आपने भरा है अगर आपने सही भरा है तो ये कोई भी इशू नहीं है आपका। ये जैसे ही वक्त निकलता है, जैसे अपडेट आता है तो ये क्लियर हो जाता है, इसकी वजह से स्कॉलरशिप नहीं रुकती है। मैं पिछले कई ऐसे प्रूफ दिखा दूंगा, कई ऐसे मेरे पास स्टूडेंट हैं जिनका ये स्टेटस होने के बावजूद भी स्कॉलरशिप आया है। सेम दोस्तों मैं एक बार फिर से वही स्टेटस की बात कर रहा हूँ जहाँ पे लिखा है enrolment roll number marks not matched with university uploaded data. तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कोई एरर नहीं है, मैं फिर से कह रहा हूँ। ऐसे होने के बाद भी स्कॉलरशिप आए हैं। बस आप एक चेक कर लीजिएगा, आपने जो फॉर्म पीडीएफ रखा है अपने पास उसमें चेक कर लीजिएगा कि आपने डेटा सही भरा है कि नहीं भरा है। इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। चलिए अगला सवाल है दोस्तों, अगला सॉरी अगला ये आप स्टेटस है वेदर इंस्टीट्यूट रजिस्टर्ड और एनएसपी और नॉट. तो ये आपका इंस्टीट्यूट का प्रॉब्लम है, आप जिस कॉलेज में पढ़ते हैं वहाँ पे दिखाइए कि सर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, सच में एनएसपी नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे उनका रजिस्टर है कि नहीं। अगर है तो फिर कोई टेंशन नहीं, अगर नहीं है तो नहीं आएगा। इसमें स्टूडेंट एंड से आप कुछ नहीं कर सकते, ये आपके इंस्टीट्यूट का है। अगर इंस्टीट्यूट कहता है, आपका कॉलेज कहता है कि हाँ हमारा रजिस्टर्ड है, इसमें कोई मसला नहीं है, ये कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है, तो it's fine, otherwise student इसमें कुछ नहीं कर सकते। चलिए नेक्स्ट देखें, pending at at district scholarship committee, ये तो 100% सही है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, जैसे अपडेट होगा तो इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। ये अभी क्या हो जाएगा भाई, ये सही, ये तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, ये जैसे स्कॉलरशिप डिस्ट्रिक्ट से आपका वेरीफाइड होगा, आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाँ नेक्स्ट भी दोस्तों पेंडिंग एट स्कॉलरशिप, ये बिल्कुल इसमें कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है। इनरोलमेंट रोल नंबर मिसमैच, अगर आपने सही भरा है तो निश्चित रहिए स्कॉलरशिप आएगी, अगर नहीं भरा तो एक बार आप क्रॉस वेरीफाई क्रॉस चेक कर लीजिए। चलिए फिर से वही सेम प्रॉब्लम है, ये जो प्रॉब्लम है ना कॉमन प्रॉब्लम हर साल होता है और हर साल अपने आप सही हो जाता है, इससे स्कॉलरशिप नहीं रुकती है। मैं एक चीज़ आपको मेक श्योर कर दूँ।
अब यहाँ पे आइए हाई स्कूल बोर्ड डे, यहाँ पे हाई स्कूल का बोर्ड जो डेटा है मिसमैच यूपीएससी, तो एक बार चेक कर लीजिए कि आपने जो रजिस्टर वो इसको रोल नंबर भरा है और जो आपने मार्क्स भरा है क्या वो सही भरा है कि नहीं भरा है। अगर सही भरा है तो कोई बात नहीं, ये तो आएगा ही आएगा, नहीं भरा तो एक बार करेक्ट कर लीजिएगा। अब फिर से same whether institute registered on N S P, देखिए अभी स्टार्टिंग का स्टेटस है तो इस तरीके के आ रहा है, जैसे जैसे सही होगा वो अपने आप समय से सही हो जाएगा। अब ये जो सवाल है दोस्तों, ये इनकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। मतलब मैंने पिछली बार भी देखा था कि duplicate income certificate, roll number mismatch. अच्छा डुप्लीकेट, देखिए डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट में थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक होती है। आपका इनकम सर्टिफिकेट हो सकता है बहुत पुराना हो गया हो, तो अगर नया हो तो नया डाल दीजिए, या फिर चेक कर लीजिए कहीं कोई नंबर गलत होगा, क्योंकि डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट की स्कॉलरशिप नहीं आती है, ये फॉर श्योर मैं आपको बता देता हूँ।